हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आपका स्वागत है arcvila में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें, साथ में बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर की अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आएगी। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं nerolac paints के बारे में एंड nerolac exterior paints के बारे में हम डिस्कस करेंगे। इंटीरियर पेंट्स के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप घर को पेंट कराने के बारे में सोच रहे हैं सो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है एंड स्पेशली उनके लिए जो बाहर के हिस्से में घर को पेंट कराना चाहते हैं। सो इस वीडियो में हम nerolac exterior paints के बारे में कंप्लीट में डिस्कशन करेंगे, कितने कैटेगरीज हैं, उस कैटेगरीज में कितने तरह के पेंट्स अवेलेबल हैं, उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, कॉस्ट क्या है, लाइफ क्या है, ठीक है, इन सब चीज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को आप ज़रूर पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। सो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट किया जाए। सो, अगर हम nerolac exterior paints की बात करें तो इनको थ्री कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला कैटेगरी आता है पॉपुलर रेंज, जो कि ये सबसे लोवेस्ट बजट पेंट है। दूसरा कैटेगरी आता है प्रीमियम रेंज, ये मीडियम कैटेगरी बजट का पेंट है। एंड थर्ड आता है लग्जरी रेंज, ये one of the expensive category है exterior paint ऑफ नेरोलैक। अगर आपका बजट बहुत कम है सो आप जाइए पॉपुलर रेंज में। अगर आपका बजट ठीक है, मीन्स थोड़ा सा बेटर है, तो आप प्रीमियम रेंज में जाइए। और अगर आपका बजट कंस्ट्रेंट नहीं है then आप ज़रूर लग्जरी रेंज में जाइए। सो बजट के अकॉर्डिंग आपको समझ में आ गया होगा कि कौन से कैटेगरी का पेंट हम परचेज़ करें नेरोलैक ब्रांड में। एंड नेरोलैक ब्रांड एक one of the best brand है। सो आप एशियन पेंट पे भी जा सकते हैं, आप नेरोलैक पे भी जा सकते हैं एंड आप बर्जर पेंट्स पे भी जा सकते हैं। मैंने इन सभी पे वीडियोस ऑलरेडी बनाए हैं। इंटीरियर पेंट्स पे मैंने तीनों पे वीडियो बनाया है। एशियन पेंट पे मैंने जो है वो इंटीरियर एंड एक्सटीरियर दोनों बनाया है एंड नेरोलैक पे अभी मैं एक्सटीरियर पे बना रहा हूँ एंड बर्जर पे इन कमिंग टाइम में बनाऊंगा। सो चलिए तीनों कैटेगरी को वन बाई वन डिस्कस करते हैं एंड आपसे मिलते हैं एंड में। सो, पहली कैटेगरी है पॉपुलर रेंज। इसमें दो तरह के पेंट हैं। पहला nerolac Suraksha acrylic exterior emulsion and दूसरा आता है नेरोलैक सुरक्षा प्लस। अगर हम प्रीमियम रेंज की बात करें, जो कि ये दूसरे नंबर की कैटेगरी है एंड ये जो, जो भी इसमें पेंट्स आते हैं वो एडवांस पेंट हैं as comparison to popular range. So इस प्रीमियम रेंज में तीन तरह के पेंट्स आते हैं। पहला नेरोलैक सुरक्षा डस्ट रेजिस्ट, दूसरा है नेरोलैक सुरक्षा शीन एंड थर्ड है नेरोलैक सुरक्षा एडवांस।
अब बात करते हैं जो कि है लग्जरी रेंज। ये टॉप मोस्ट एक्सपेंसिव पेंट है नेरोलैक एक्सटीरियर में। सो, इसमें सारे पेंट्स जो हैं वो एक्सेल के नेम नेम से जाने जाते हैं। पहला इसमें आता है जो वो है नेरोलैक एक्सेल टोटल, दूसरा है nerolac excel top guard, third है एक्सेल माइका मार्बल, चौथा है Excel mica marble stretch and sheen, and fifth है एक्सेल एंटीपील, एंड लास्ट है एक्सेल टाइल गार्ड। सो अभी हम एक एक करके सारे पेंट्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। सो पॉपुलर रेंज में जो सबसे पहला पेंट आता है वो है नेरोलैक सुरक्षा एक्रेलिक एक्सटीरियर इमल्शन। अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो इसमें जो सबसे पहला प्रॉपर्टी आता है वो है it provide smooth and sheen finish. जब भी आप इस पेंट को करवाते हैं तो पेंट कराने के बाद आप देखेंगे इसमें स्मूथनेस मिलेगा आपको एंड साथ ही साथ एक शीन फिनिश मिलेगा। शीन का मतलब होता है शाइनिंग। दूसरी प्रॉपर्टी है इसकी it has good washability. आप इस पेंट को वॉश भी कर सकते हैं, <clears throat> मतलब उस पर्टिकुलर वॉल को आप वॉश कर सकते हैं। थर्ड इसकी प्रॉपर्टी है it has good anti peel और we can see anti peeling properties. Anti peel property मतलब होता है कि जैसे आप देखते हैं जनरली क्या होता है, पेंट कराने के बाद कुछ टाइम बाद जो है ना वो पेंट उखड़ने लगता है एंड वो कुछ अगर हम आसान भाषा में बोले तो वो छिलके टाइप का दिखता है। ठीक है, अगर आप इस इमेज को देखेंगे तो आप ध्यान आप आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। सो, इस पेंट में ये खास प्रॉपर्टी होती है कि वो पेंट को उखड़ने से बचाता है। ठीक है, जल्दी पेंट उखड़ता नहीं है। अगर हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी की बात करें तो ये high durable and easy to use है, मतलब आप इस पेंट को आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो प्राइस जो है one ninety rupees per litre है एंड कलर कॉस्ट जो है एक्स्ट्रा पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो एरिया जो कवरिंग इसमें है वो one hundred ten square feet approx company claim करता है पर लीटर डबल कोट। अगर सरफेस जो है वो नॉन एब्जॉर्बेंट है, मतलब कहने का अगर फ्रेश वॉल होगा, ठीक है, तो पेंट की जो क्वांटिटी होगी वो ज़्यादा जाएगा। दूसरा, अगर आप पुट्टी के बाद डायरेक्ट आप पेंट अप्लाई कराते हैं तब भी उस वक्त जो पेंट एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है, तो उसमें आपका पेंट ज़्यादा जाएगा। सो अगेन एरिया कवरिंग कम हो जाएगा। So point to be noted, जब भी आप घर में पेंट कराएं तो पुट्टी के बाद प्राइमर ज़रूर लगवाएं, उसके बाद ही पेंट कराएं। अगर हम इसकी कलर शेड्स की बात करें तो इसमें वन थाउजेंड प्लस के कलर शेड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और इस पेंट को अप्लाई करने के बाद इसकी जो ड्राई टाइमिंग है, मतलब सूखने की टाइमिंग है, वो मिनिमम थर्टी मिनट्स होता है। ठीक है, अगर डबल कोट और ट्रिपल कोट कराना है तो आपको मिनिमम थर्टी मिनट्स देना पड़ेगा आफ्टर सिंगल कोट। लास्ट है कि अगर इसकी लाइफ की बात करें तो फोर प्लस ईयर्स की इसकी लाइफ होती है। सो, इस कैटेगरी में जो दूसरा पेंट आता है वो है नेरोलैक सुरक्षा प्लस।
अगर हम इसकी प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो जो सबसे पहला प्रॉपर्टी है वो है it provide smooth and matte finish. ये पेंट भी स्मूथ फिनिश प्रोवाइड करता है, बट इसमें शीन फिनिश नहीं होता है। जैसे पिछले पेंट में शीन फिनिश था, इसमें आपको मैट फिनिश मिलेगा, शाइनिंग पेंट में नहीं होता है। It has good anti peeling property. इस पेंट में भी आपको एंटी पील की प्रॉपर्टी मिले देखने को मिलेगा। पेंट आसानी से नहीं उखड़ेगा, लॉन्ग टर्म तक चलेगा। हाई ड्यूरेबल ड्यूरेबल है एंड इजी टू यूज़ है। आपको इस पेंट को यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ड्यूरेबिलिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी है। It's a washable paint, ये भी पेंट जो है वो वॉशेबल है। It retain its colour. इस पेंट की खास बात क्या है कि इसका जो कलर है ना वो फेड नहीं पड़ता है, ठीक है। सो रिटेन की प्रॉपर्टी इसमें अच्छी है। पेंट लॉन्ग टर्म तक, अगर आज आपने पेंट कराया और after long time means six month बाद या वन ईयर बाद अगर आप इस पेंट के कलर को देखेंगे तो वो पेंट वैसे का वैसा रहता है। पेंट जो कलर होता है वो फेड नहीं पड़ता है। सो इसमें कलर रिटेन करने की प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छी है। प्राइस की बात करें तो one eighty rupees पर लीटर इसका बेस आता है, जो वाइट कलर आता है, एंड अगर आप कोई शेड जाएंगे तो उसका अलग कॉस्ट आपको देना पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो hundred square feet per litre company claim करता है। डबल कोट अगेन if जो सरफेस है वो नॉन एब्जॉर्बेंट है तो। कलर शेड की बात करें तो one thousand plus colour shade इसमें देखने को मिलेगा। Drying timing thirty minutes है एंड लाइफ जो इसकी इसकी भी फोर प्लस ईयर्स की होती है। अगर हम लाइफ जो हम पर्टिकुलर बोल रहे हैं फोर प्लस ईयर्स, ये मिनिमम इतना होता ही है। इसकी life five years, six years, eight years तक भी चल सकता है until and unless moisture content contact ना हो, ठीक है। अगर मॉइस्चर के कॉन्टेक्ट में आया तो कोई भी पेंट हो वो ख़राब होता ही है। देखिए raining is a different scenario, ठीक है। अगर रेनिंग की बात करें तो वो अलग चीज़ हो गया, is a different thing, उसको आप इससे मिक्स मत कीजिए। रेनिंग क्या है कि वो पर्टिकुलर सीज़न के लिए आता है, ठीक है, एक महीने, दो महीने, तीन महीने तक ही चलता है। बट अगर मॉइस्चर कॉन्टेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ तो अगर आपके घर में कहीं भी आ, सीलन है, ठीक है, और उसकी वजह से अगर पेंट जो है वॉल जो है वो उसमें प्रॉपर कांटेक्ट रहा मॉइस्चर का, सो डेफिनेटली वो पेंट कुछ टाइम बाद ख़राब होगा ही। नाउ अब हम बात करते हैं सेकंड कैटेगरी की, जो है वो प्रीमियम रेंज। प्रीमियम रेंज में जो सबसे पहला पेंट आता है वो है नेरोलैक सुरक्षा शीन। अगर हम इसकी प्रॉपर्टी की बात करें तो जो सबसे पहला प्रॉपर्टी है इसकी वो है it provide smooth and high sheen finish, ठीक है। स्मूथनेस तो आपको इसमें मिलेगा ही, लेकिन जो शाइनिंग की प्रॉपर्टी है वो काफ़ी ज़्यादा होगा। इसमें ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। It has good anti peeling property. Again इसमें भी जो पेंट है वो एंटी पीलिंग प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करता है, पेंट जल्दी नहीं उखड़ेगा टाइम के साथ। हाई ड्यूरेबल है एंड इजी टू यूज़ है। ड्यूरेबिलिटी that means durability काफ़ी अच्छी है। इस पेंट की खास बात क्या है कि इस पेंट में एंटी फंगल प्रॉपर्टी होता है, मतलब जो पेंट है उसमें फंगल लगने के चांसेस रहते हैं, ठीक है, और वो बेसिकली मॉइस्चर की वजह से होता है। सो, इस पेंट में अगर मान लीजिए मॉइस्चर के कांटेक्ट में ये पेंट आता भी है तब भी इसमें फंगल जो है वो आ, नहीं डेवलप होगा। It's a washable paint, आप इसको वॉश कर सकते हैं। And it has low V O C. Now low V O C भी काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी है इस पेंट की। वी ओ सी का मतलब है वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये जो है वो सभी पेंट में प्रेजेंट होता है, generally minimum five gram per litre present होता है। इस इसकी खास बात क्या है कि ये जो है जो पेंट की लिक्विडिटी है, ठीक है, और ड्राइंग टाइमिंग, ठीक है, ड्राई टाइमिंग को ये बढ़ाता है। अदरवाइज़ अगर ये नहीं मिक्स करेंगे तो पेंट जो है वो जल्दी सूख जाएगा, ठीक है। नाउ ये जो वी ओ सी है ये हार्मफुल सब्सटेंस होता है, इसीलिए कभी कभी आप देखते हैं ना पेंट कराने के बाद आपको स्मेल आती है। सो ये लो सॉरी इस वी ओ सी की वजह से आती है। कुछ यूज़र हमारे पिछले वीडियो में कमेंट किए थे कि हमने पेंट कराया उसके बाद उसमें स्मेल बहुत आ रही थी। सो स्मेल इस वी ओ सी की वजह से वजह से आती है। सो ये वोलाटाइल सब्सटेंस है, तो कुछ टाइम बाद ये वैनिश हो जाता है। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो ये रुपीज़ टू थर्टी पर लीटर मिलता है base colour, that is white. And अगर आप कोई कलर शेड में जाते हैं तो आपको उसका एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ेगा। ये सभी पेंट के साथ है, ये अगर आप कलर शेड में जाएंगे तो एक्स्ट्रा कॉस्ट आपको देना ही पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो इसमें भी hundred square feet per litre company claim करता है, double coat, again if surface is not non absorbent. Colour shade की बात करें तो इसमें आपको ज़्यादा कलर शेड्स मिलता है as compare to popular range. इसमें आपको two thousand plus colour shades आपको देखने को मिलेंगे। ड्राइंग टाइमिंग थर्टी मिनट्स है एंड लाइफ जो है वो सेवन प्लस ईयर्स है। एंड वन मोर थिंग, अगर आप घर को पेंट कराने के बारे में सोच रहे हैं एंड आप कलर सिलेक्शन के बारे में uh, थोड़ा सा लेके डाउट्स डाउट में हैं तो आप हमारे uh, इस इन वीडियोस को देख सकते हैं आई बटन पे क्लिक करके। इसमें मैंने कलर शेड्स कलर कॉम्बिनेशंस के बारे में डिस्कस किया है, अलग अलग थ्योरम्स के बारे में डिस्कस किया है। अगर आप इसको देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। नाउ इस कैटेगरी में जो नेक्स्ट पेंट है वो है नेरोलैक सुरक्षा डस्ट रेजिस्ट। इसकी जो पहली property, provide smooth and excellent sheen finish. देखिए इसमें भी स्मूथनेस तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन अब जो ये शीन फिनिश है ना इसमें ये एक्सीलेंट सबसे ज़्यादा होता है इसमें, इस पेंट में शाइनिंग काफ़ी अच्छी मिलेगी, ब्राइटनेस भी बहुत अच्छा मिलेगा आपको। It has good anti peeling property, इसमें भी एंटी पील की प्रॉपर्टी अच्छी होती है, हाई ड्यूरेबल है, लॉन्ग टर्म चलेगा, ठीक है, इजी टू यूज़ है।
And good anti fungal and anti dust property. देखिए फंगल की, एंटी फंगल की इसमें प्रॉपर्टी तो होती है कि फंगल इसमें डेवलप नहीं होने देगा, साथ में एंटी डस्ट की इसमें प्रॉपर्टी होती है। मतलब जो धूल मिट्टी होती है ना, वो देखते हैं वॉल में क्या होता है, वो स्टिक हो जाता है, मीन्स चिपक जाता है। तो इसमें एंटी डस्ट है प्रॉपर्टी है, तो अगर मान लीजिए डस्ट इसमें लगता भी है तो ये आसानी से निकल जाएगा, ठीक है, पेंट के साथ चिपका नहीं रहेगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टी है। It has low V O C, इसमें भी वी ओ सी की प्रॉपर क्वांटिटी कम होती है। प्राइस की बात करें तो ये थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, two hundred ten rupees per litre. White colour and colour cost थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा कलर कॉस्ट के लिए। Area covering again hundred square feet, double coat complete claim करता है। एंड uh, अगर हम कलर शेड्स की बात करें तो two thousand plus colour shades आपको देखने को मिलेंगे। Drying timing thirty minutes for every paint. Life की बात करें तो सेवन प्लस ईयर्स की लाइफ होती है, ये टेन प्लस ईयर्स भी चल सकता है अगर मॉइस्चर के कांटेक्ट में ये पेंट कंटिन्यूसली नहीं रहता है तो। अब इसमें जो थर्ड पेंट आता है इस कैटेगरी में वो है नेरोलैक सुरक्षा एडवांस। ये थोड़ा सा कॉस्टली है इस कैटेगरी में ये पेंट। अगर इसकी प्रॉपर्टी की बात करें तो इसमें भी स्मूथनेस आपको मिलेगा, एक्सीलेंट शीन फिनिश, शाइनिंग काफ़ी अच्छी होगी, गुड एंटी पीलिंग की प्रॉपर्टी इसमें भी होती है, ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी होती है, इजी टू यूज़ है, superior anti fungal and anti dust property. इसमें जो एंटी फंगल की प्रॉपर्टी है वो सबसे हाई होती है, ठीक है, मतलब फंगल इन्फेक्शन का तो इस पेंट में चांस ही नहीं है। एंड अगर आपको कन्फ्यूजन कि फंगल एंटी फंगल में बार बार बोल रहा हूँ ना, तो फंगल क्या प्रॉब्लम है पेंट में, तो अगर आप इस इमेज को देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। एंटी डस्ट प्रॉपर्टी इसमें होता है कि डस्ट इसमें स्टिक नहीं करेगा। And it's a washable paint, आप इसको वॉश कर सकते हैं। इसमें भी लो वी ओ सी होता है। प्राइस की बात करें तो अप्रॉक्स टू ट्वेंटी आपको पड़ेगा एंड कलर कॉस्ट एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। One more important point I would like to add कि जो प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ सिटी वाइज प्राइस वेरी कर सकता है and time to time price vary भी करता है। एरिया कवरिंग की बात करें तो एक सौ तीस स्क्वायर फीट आपको डबल कोट कंपनी क्लेम करता है एंड कलर शेड्स इसमें भी two thousand plus colour shades आपको देखने को मिलेंगे। Drying timing thirty minutes, life seven plus years की होती है। नाउ अब हम थर्ड कैटेगरी की बात करेंगे जो है luxury range. It is one of the most expensive category in Nerolac exterior paint. इस कैटेगरी में जो सबसे पहला पेंट आता है वो है नेरोलैक एक्सेल टॉप गार्ड। ये सबसे एक्सपेंसिव पेंट है लग्जरी रेंज में। सो, अगर हम इसकी प्रॉपर्टी की बात करें, so it has anti crack bridging property with flexible film. ये सबसे इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है इस पेंट का। इसमें क्या बेसिकली होता क्या है कि जो fine hair fine cracks wall में जनरली जनरेट हो जा डेवलप हो जाते हैं, तो उसको ये क्या करता है, डेवलप होने से बचाता है, ठीक है। तो एंटी क्रैक की प्रॉपर्टी है इसमें। दूसरा, ये फिल्म थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, मीन्स According to the temperature ये जो पेंट की फिल्म होती है वो एक्सपेंड हो सकती है या कॉन्ट्रैक्ट हो सकती है। अगर हम इस सेकेंड प्रॉपर्टी की बात करें तो it forms a protective layer on the wall that can withstand up to seven bar pressure, mean seven bar pressure तक ये पेंट सस्टेन कर सकता है प्रोटेक्टिव लेयर की वजह से। It provide smooth and excellent sheen finish, इसमें भी स्मूथनेस आपको मिलेगा and sheen finish, excellent sheen finish, shining काफ़ी अच्छी रहेगी। रेजिस्टेंस अगेंस्ट वाटर, ये पेंट जो है आपको काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा अगेंस्ट वाटर, ठीक है, बाकी पेंट के कंपैरिजन में, because it's a luxury range paint. And जैसे मैंने बताया था कि ये जो पेंट है वो हाई टेम्परेचर में भी आ, बिल्कुल सही से काम करेगा। ये ड्यूरेबल, काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल होता है, इजी टू यूज़ है, सुपीरियर इसमें भी एंटी फंगल की प्रॉपर्टी मिलेगी, एंटी डस्ट ये भी पेंट है, वॉशेबल है because इसमें जो है आपको रेजिस्टेंस टू वाटर मिल रहा है। इसमें भी लो वी ओ सी होता है। अगर हम कॉस्ट की बात करें तो ये सबसे एक्सपेंसिव पेंट है जैसे मैंने बताया, तो इसका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपें ज़्यादा हाई है। सो, अगर प्राइस की बात करें तो ये four eighty rupees per litre आपको मिलेगा बेस, एंड एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ेगा आपको कलर का। वन मोर थिंग, इस पेंट को कराने के लिए आपको दो अलग अलग तरह के कोट कराने पड़ेंगे, एक आता है बेस कोट, एक आता है टॉप कोट, जैसे आप इमेज में देख सकते हैं। एरिया कवरिंग की बात करें तो इसमें लमसम आपको एक सौ दस स्क्वायर फीट आपको डबल कोट कंपनी क्लेम करता है। एंड uh, इसमें शेड्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा शेड इस रेंज में आता है, that is four thousand plus colour shades आपको देखने को मिलेंगे। Drying timing thirty minutes and life की बात करें तो ट्वेल्व प्लस ईयर्स की लाइफ होती है, मीन्स ये पंद्रह साल भी तक चल सकता है अगर प्रॉपर केयरिंग की जाए इस पेंट की। तो जो इस कैटेगरी में सेकेंड पेंट है वो है नेरोलैक एक्सेल टोटल। अगर हम इसकी प्रॉपर्टी की बात करें तो सबसे पहला प्रॉपर्टी है it contains special type of polymer which provide better protection to the wall. इस पेंट में एक इस पे अलग तरीके का पॉलीमर होता है जो कि एक बेटर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है वॉल को। सेकेंड, ये सेवन प्रेशर तक, सेवन बार के प्रेशर तक अच्छे से काम करता है। It provide smoothness and excellent sheen finish, इसमें भी स्मूथनेस अच्छी मिलेगी, शाइनिंग अच्छी मिलेगी आपको। रेजिस्टेंस टू वाटर, ये बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी है इस पेंट की, ये भी वाटर के अगेंस्ट अच्छा काम करता है। एंड uh, ये जो है इसकी एक और ख़ास बात है कि रूम का जो टेम्परेचर, मीन्स जिस पर्टिकुलर रूम में या वॉल इन्वायरमेंट में इस पेंट को कराया जाएगा वहाँ का टेम्परेचर ये फाइव डिग्री कम कर सकता है, अप टू फाइव डिग्री है। एंड ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, एंटी फंगल की अच्छी प्रॉपर्टी है, एंटी डस्ट की प्रॉपर्टी अच्छी है। अगेन अगर ये रेजिस्टेंस टू वाटर आपको प्रोवाइड कर रहा है प्रॉपर्टी तो हाई वॉशेबल ऑब्वियसली ये होगा ही होगा।
इसमें भी लो वी ओ सी होता है। प्राइस की बात करें तो four hundred rupees per litre मिलता है। कलर के हिसाब से आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ेगा। कवरिंग की बात करें तो one thirty square feet per litre company claim करता है। Double coat, four thousand plus colour shades होते हैं। ड्राइंग टाइमिंग थर्टी मिनट्स है ना। लाइफ की बात करेंगे तो टेन प्लस ईयर्स की इसमें आपको लाइफ मिल देखने को मिलेगी। जो इस कैटेगरी में नेक्स्ट पेंट आता है वो है Nerolac Excel total mica marble stretch and sheen. अगर इसकी प्रॉपर्टी की बात करें, it provide smooth and excellent sheen finish. ये भी जो है स्मूथनेस अच्छी दे, मिल दे, देखने को मिलेगा। साथ में इसमें भी शाइनिंग की प्रॉपर्टी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। एक्सीलेंट ड्यूरेबल है एंड इजी टू यूज़ है। अगेन ड्यूरेबिलिटी काफ़ी अच्छी है। Superior anti fungal and anti dust की इसमें भी प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छी होती है। हाईली वॉशेबल पेंट है, लो वी ओ सी है। प्राइस की बात करें तो three fifty five per litre आपको बेस कलर मिलेगा, मीन्स वाइट, एंड अगर कोई कलर शेड लेंगे तो एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो वन थर्टी स्क्वायर फीट आपको देखने को मिलेगा डबल कोट। और अगर शेड्स की बात करें तो फोर थाउजेंड प्लस आपको कलर शेड्स मिलेगा। एंड ड्राइंग टाइमिंग की बात करें तो थर्टी मिनट्स। लाइफ की बात करें तो टेन प्लस ईयर्स की इसकी लाइफ होती है। जिसमें नेक्स्ट पेंट आता है वो है nerolac excel mica marble. अगर इसकी प्रॉपर्टी की बात करें तो ये एंटी फेडिंग की प्रॉपर्टी इसमें बहुत अच्छा होता है, ठीक है, मीन्स कलर फेड नहीं पड़ेगा टाइम के साथ, ठीक है। जैसे स्टार्टिंग में पेंट का कलर रहेगा वैसे ही कुछ टाइम बाद भी उसका पेंट का कलर वैसा ही रहेगा। Provide smooth and excellent sheen finish, again smoothness मिलेगा आपको, शाइनिंग की काफ़ी अच्छी ज़्यादा इसमें आपको लुक देखने को मिलेगा। एंड इसमें भी जो है टेम्परेचर रिड्यूस करने की कैपेसिटी है, means it can reduce temperature up to five degree, ठीक है, तो पाँच डिग्री तक आपका टेम्परेचर ये रूम का कम कर सकता है। एक्सीलेंट ड्यूरेबल है, superior anti fungal anti dusty property है, हाईली वॉशेबल है, लो वी ओ सी है। अगर कॉस्ट की बात करें तो three fifty rupees per litre आपको white colour plus colour cost extra. Area covering की बात करें तो one twenty square feet per litre, double coat, colour shades again four thousand plus colour shades, drying timing thirty minutes, life ten plus years, even more than that, ठीक है। तो जितने भी ये लग्जरी रेंज के पेंट्स हैं इसमें प्रॉपर्टीज़ ज़्यादातर एक दूसरे से मैच करती हैं, ठीक है, कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो डिफ़र करती हैं, that is why ये इनको अलग अलग कैटेगरी उसमें डिवाइड किया गया है। नेक्स्ट पेंट आता है इसमें nerolac excel anti peel. नाम से ही पता चल रहा है इसमें एंटी पील की प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है, मीन्स पेंट उखड़ने का जो चांस होता है वो बहुत कम होता है। एंड जनरली पेंट तब उखड़ता है जब वो मॉइस्चर के कांटेक्ट में आता है या बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई होता है, ठीक है, तब उसमें क्रैकिंग वगैरह आता है एंड वहीं से पेंट जो है उखड़ने लगता है। या तो मॉइस्चर के कांटेक्ट में रहेगा तो पहले बबल्स आते हैं, ठीक है, बबल्स आने के बाद पेंट में वो धीरे धीरे छिलके की फॉर्म में वो निकलने लगता है, अगर हम आसान भाषा में बोले तो। इसमें भी एंटी फेडिंग की प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छी होती है, एक्सीलेंट ड्यूरेबल पेंट है। कॉस्ट की बात करें तो three hundred rupees per litre, colour cost extra, covering one twenty square feet per litre, double coat, colour shades four thousand colour shades इसमें आपको देखने को मिलेगा। Drying timing thirty minutes, life जो है वो टेन प्लस ईयर्स की होती है। इस कैटेगरी में जो लास्ट पेंट है वो है Nerolac Excel tile guard. ये जो पेंट है ये डायरेक्ट वॉल पे अप्लाई नहीं किया जाता है, ठीक है। इसमें नाम से ही आपको देखने को पता चलेगा टाइल गार्ड। सो बेसिकली जो है एक्सटीरियर वॉल पे आजकल जो जितने भी डिज़ाइंस बन रहे हैं घर में, वो जो है उसमें या तो ब्रिक वॉल का डिज़ाइन पैटर्न यूज़ कर रहे हैं, या तो आप देख रहे होंगे जो रूफ में है वहाँ पे रूफ टाइल्स यूज़ कर रहे हैं आजकल, ठीक है। रूफ टाइल कुछ इस तरह का दिखता है, आप इमेज में देख के देख सकते हैं। सो बेसिकली ये जो पेंट है ये उसी के लिए है। ये डायरेक्ट जहाँ पे प्लास्टर होता है ना वहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता है, इसको ब्रिक वॉल पे यूज़ किया जाता है डायरेक्ट, और रूफ टाइलिंग में यूज़ किया जाता है, ठीक है। जनरली आप देखेंगे ना मैरून कलर का आ, कलर ये पेंट होता है, और भी कलर शेड्स में आते हैं, जनरली मैरून कलर में आप देखे होंगे कहीं ना कहीं। सो, ये भी प्रीमियम पेंट है, ठीक है, रूफ टाइलिंग के लिए। इसकी वॉशेबिलिटी, बस एक ख़ास बात है, इसकी वॉशेबिलिटी कम है, और ज़्यादा वॉश करेंगे तो ये पेंट ख़राब हो सकता है। एंड कॉस्ट की बात करें तो two ninety rupees per litre है, और एरिया कवरिंग इसकी काफ़ी कम होती है, हंड्रेड या उससे भी कम रहेगा। एंड ड्राइंग टाइमिंग सेम रहता है थर्टी मिनट्स, लेकिन लाइफ जो इसमें एट प्लस ईयर्स की लाइफ मिलती है। एंड बाकी जो प्रॉपर्टीज़ है ना वो Nero Excel total mica marble station sheen के कम किस मीन्स उसमें से प्रॉपर्टीज़ मैच करती हैं, सिमिलर प्रॉपर्टीज़ हैं। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। If yes then give thumbs up and video को ज़रूर शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आती रहेगी। एंड बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। And one more thing I would like to add कि अगर आपने वीडियो को स्किप किया है तो प्लीज़ वीडियो को जाके ज़रूर दोबारा देखिए, कंप्लीट देखिए, because अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो जो भी जानकारी आपको चाहिए मे बी वो आपको ना मिल सके। एंड कई बार क्या होता है कि जो आप क्वेश्चन पूछना चाहते हैं उसका आंसर ऑलरेडी वीडियो में होता है, जस्ट because आप वीडियो को स्किप कर देते हैं बाई एनी how, सो आपको वो जवाब नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो फिर आप कमेंट करते हैं, फिर मैं उसी को दोबारा रिपीट करता हूँ उसी कमेंट्स में। सो बेसिकली मेरा कहने का मतलब है कि वीडियो को कंप्लीट देखिए, अगर उसके बावजूद अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं उन सवालों का जवाब ज़रूर दूंगा, ठीक है। जो भी आपके डाउट्स होंगे वो मैं ज़रूर क्लियर करूंगा, बट प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट देखा करें। एंड अगर आप वीडियो को स्किप भी करते हैं तो उससे वीडियो की रेटिंग पे इफेक्ट पड़ता है। सो, यही कहना था आपसे। एंड uh, अगर आपने बाकी ब्रांड्स पे वीडियो नहीं देखा है एशियन बर्जर पे, तो आई बटन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। सो, चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए थॉट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।